नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NEWS PR पर और आप देख रहे हैं Taza Ho Le With Riya का एक और एपिसोड। आज की कहानी है BPSC 64वीं में सफलता हासिल करने वाले वीरेंद्र की। वीरेंद्र औरंगाबाद के ओबरा प्रखंड के रहने वाले हैं और इनकी कहानी आपको बहुत कुछ सिखलाएगी। इनके पिता एक कॉबलर थे और जूते सिलकर अपने परिवार का भरण पोषण किया करते थे। 2012 में इनके पिता की मृत्यु हो गई, जिसके बाद दुखों का पहाड़ इन सभी के ऊपर टूट पड़ा और सारी जिम्मेदारी इनके बड़े भाई जितेंद्र के ऊपर आ गया। इन लोगों ने फैसला किया कि माँ को लेकर सभी शहर चले आएंगे कमाने के लिए। शहर चले आए और उसके बाद एक बस्ती में रहने लगे। चूँकि यह सब कुछ आसान नहीं था, इन लोगों ने दुकान किराए पर लिया और उसी के साथ अपने ज़िंदगी की गाड़ी को आगे बढ़ाया। चूँकि पैसे की बहुत कमी थी और आर्थिक स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, तो वीरेंद्र ने भी एक अंडे का शॉप खोल लिया। उसके बाद वो अंडे बेचा करते थे, लेकिन उन्होंने अपने पढ़ाई का शौक़ कभी नहीं छोड़ा। साथ में पढ़ाई भी किया करते थे, BPSC की तैयारी। जब भी कोई ग्राहक नहीं होता था तो वो पढ़ाई कर लिया करते थे। जब थोड़ी आर्थिक स्थिति ठीक हुई तो इनके बड़े भाई ने एक बैग का शॉप खोल लिया और वहाँ तमाम चमड़े की चीज़ें, बैग्स, ये सभी चीज़ें बेचने लगे। धीरे धीरे और स्थिति ठीक हुई तो उन्होंने अपने छोटे भाई यानी कि वीरेंद्र की दुकान बंद करा दी और कहा कि तुम पढ़ाई पर ध्यान दो, शायद तुम्हारे यह मेहनत, तुम जो मेहनत करते हो, तुम्हारे जो लग्न है इन चीज़ों को लेकर, पढ़ाई को लेकर, वो हमें कहीं ना कहीं हमारी ज़िंदगी को थोड़ा आसान बना देगा। बस फिर क्या था, वीरेंद्र ने पढ़ाई करनी शुरू की और उन्होंने BPSC 64वीं में सफलता हासिल की। अब वो प्रखंड पदाधिकारी के रूप में कार्यरत होंगे। बिहार में, बिहार के सिविल सर्विसेज में वो अपनी सेवा देंगे और इस तरीके से अपने परिवार की ज़िंदगी बदल दी। परिवार को पटरी से एकदम पटरी पर ले आया। पटरी पे पटरी पे से जो उनकी ज़िंदगी उतर गई थी उसे वापस से अपनी पटरी पर ले आया और अब सब परिवार वाले भी खुश। उनके बड़े भाई बहुत बहुत ज़्यादा योगदान रहा उनका इनकी सफलता में। तो कहते हैं हर किसी के पीछे कोई ना कोई तो होता ही है, हर किसी सफल इंसान के पीछे। कभी कभी वो आपका राइवल होता है, कभी कभी वो आपका साथी होता है, कभी कभी वो आपके चाहने वाले होते हैं और ऐसा ही कुछ इनके साथ हुआ। इनके बड़े भाई ने इनकी खूब सहायता की, बहुत सपोर्ट किया। अगर वो शॉप्स उनको शॉप से नहीं हटवाते तो शायद वीरेंद्र उतना ध्यान नहीं दे पाते, लेकिन वीरेंद्र ने यह सब कुछ हासिल कर लिया। तो फ़िलहाल आज की इस कहानी में इतना ही। कल फिर एक नई कहानी के साथ हम मिलेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें। दिन भर न्यूज़ के जितने भी अपडेट्स हैं आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इसके अलावा हर रोज़ इस वक्त मैं एक और नई कहानी के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।